साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ सतगुरु माता जी की कृपा से आप सभी अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने चैनल पर, जहाँ रोज़ मैं आपके लिए एक नई साखी लेकर आती हूँ। आज फिर मैं आप सभी के लिए एक खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। लक्ष्मी नारायण एक भोला भाला लड़का था। वो प्रतिदिन रात में सोने से पहले अपनी दादी को कहानी सुनाने के लिए कहता था। लक्ष्मी नारायण की दादी उसे नागलोक, पाताल, गंधर्व लोक, सूर्यलोक आदि की कहानियाँ सुनाया करती थी। एक दिन की बात है कि दादी ने लक्ष्मी नारायण को स्वर्ग का वर्णन सुनाया। स्वर्ग का वर्णन इतना सुंदर था कि उसे सुनकर लक्ष्मी नारायण की स्वर्ग देखने की इच्छा हुई। साध संगत जी, दादी ने लक्ष्मी नारायण को बहुत समझाया कि मनुष्य स्वर्ग नहीं देख सकता, किंतु लक्ष्मी नारायण रोने लगा। रोते रोते वो सो गया। लक्ष्मी नारायण को स्वप्न में दिखाई दिया कि एक देवता उसके पास खड़े होकर कह रहे हैं कि बच्चे, स्वर्ग देखने के लिए मूल्य देना पड़ता है। देवता ने लक्ष्मी नारायण को कहा कि जब तुम सर्कस देखने जाते हो तो वहाँ टिकट देते हो ना, इसीलिए स्वर्ग देखने के लिए भी तुम्हें रुपए देने पड़ेंगे। स्वप्न में लक्ष्मी नारायण सोचने लगा कि मैं दादी से रुपए मांग लूँगा, लेकिन देवता ने उसे कहा कि स्वर्ग में तुम्हारे रुपए नहीं चलते, यहाँ तो भलाई और पुण्य कर्मों का रुपया चलता है। उन देवता ने लक्ष्मी नारायण को एक डिबिया देते हुए कहा कि जब तुम अच्छा काम करोगे तो एक रुपया इस डिबिया में आ जाएगा और जब तुम कोई बुरा काम करोगे तो एक रुपया इसमें से उड़ जाएगा। जब ये डिबिया भर जाएगी तब तुम स्वर्ग देख सकते हो। जब लक्ष्मी नारायण की नींद टूटी तो उसे अपने सिरहाने सचमुच एक डिबिया दिखी। साध संगत जी, डिबिया लेकर लक्ष्मी नारायण बहुत खुश हुआ। उस दिन उसकी दादी ने उसे एक पैसा दिया। पैसा लेकर वो घर से निकला कि तभी एक रोगी भिखारी लक्ष्मी नारायण से पैसा मांगने लगा। लक्ष्मी नारायण भिखारी को बिना पैसा दिए भाग जाना चाहता था। इतने में ही लक्ष्मी नारायण ने अपने अध्यापक को सामने से आता हुआ देखा। उसके अध्यापक उदार लड़कों की बहुत प्रशंसा किया करते थे। अपने अध्यापक को देखकर लक्ष्मी नारायण ने भिखारी को वो एक पैसा दे दिया। अध्यापक ने ये देखकर लक्ष्मी नारायण की बहुत प्रशंसा की।
साध संगत जी, घर पर लौटकर लक्ष्मी नारायण ने वो डिबिया खोली, लेकिन वो डिबिया खाली थी। इस बात से लक्ष्मी नारायण बड़ा दुखी हुआ और वो रोते रोते सो गया। सपने में उसे वही देवता फिर से दिखाई दिए और कहने लगे कि तुमने अध्यापक से प्रशंसा पाने के लिए वो एक पैसा भिखारी को दिया था, इसलिए तुम्हें प्रशंसा मिल गई। अब रो क्यों रहे हो? किसी लाभ की आशा से अगर कोई अच्छा काम किया जाता है तो वो व्यापार कहलाता है, वो पुण्य नहीं कहलाता। अब अगले दिन लक्ष्मी नारायण को उसकी दादी ने दो आने दिए। वो पैसे लेकर लक्ष्मी नारायण ने बाजार में जाकर दो संतरे खरीदे। साध संगत जी, लक्ष्मी नारायण का एक साथी था जिसका नाम था मोतीलाल। मोतीलाल बहुत बीमार था। बाजार से लौटते समय लक्ष्मी नारायण अपने मित्र को देखने के लिए उसके घर चला गया। मोतीलाल को देखने उनके घर वैद्य आए थे। वैद्य जी ने दवा देकर मोतीलाल की माँ को कहा कि इसे आज संतरे का रस देना। मोतीलाल की माँ बहुत गरीब थी। वो रोने लगी और कहने लगी कि मैं मजदूरी करके पेट भरती हूँ। इस समय बेटे की बीमारी में मैं कई दिनों से काम पर भी नहीं जा सकी। मेरे पास संतरा खरीदने के लिए एक भी पैसा नहीं है। साध संगत जी, लक्ष्मी नारायण ने अपने दोनों संतरे मोतीलाल की माँ को दे दिए और उन्होंने लक्ष्मी नारायण को खूब आशीर्वाद दिया। घर आकर जब लक्ष्मी नारायण ने अपनी डिबिया खोली तो उसमें दो रुपए चमक रहे थे। अब एक दिन की बात है कि लक्ष्मी नारायण एक खेल में लगा था। उसकी छोटी बहन वहां आई और उसके खिलौनों को उठाने लगी। लक्ष्मी नारायण ने उसे रोका। जब वो नहीं मानी तो लक्ष्मी नारायण ने अपनी बहन को पीट दिया। वो बेचारी छोटी सी बच्ची रोने लगी। इस प्रकार जब लक्ष्मी नारायण ने डिबिया खोली तो उसने देखा कि उसके पहले के इकट्ठे हुए रुपए उड़ चुके थे। इस बात का लक्ष्मी नारायण को बड़ा पश्चाताप हुआ। उसने आगे से कोई भी बुरा काम ना करने का पक्का निश्चय कर लिया। साध संगत जी, मनुष्य जैसे काम करता है वैसा ही उसका स्वभाव बन जाता है। जो बुरे काम करता है उसका स्वभाव भी बुरा हो जाता है और उस इंसान को फिर बुरा काम करने में ही आनंद आने लगता है। और जो अच्छा काम करता है उसका स्वभाव अच्छा हो जाता है, उसे बुरा काम करने की बात भी बुरी लगती है।
लक्ष्मी नारायण पहले तो रुपयों के लोभ से अच्छा काम करता था, लेकिन धीरे धीरे उसका स्वभाव ही अच्छा काम करने का हो गया। अच्छा काम करते करते लक्ष्मी नारायण की डिबिया रुपयों से भर गई। स्वर्ग देखने की आशा से वो बहुत खुश होता। उस डिबिया को लेकर वो अपने बगीचे में पहुंच गया। बगीचे में पहुंचकर लक्ष्मी नारायण ने देखा कि बगीचे में पेड़ के नीचे बैठा हुआ एक बुजुर्ग साधु, एक बूढ़ा साधु रो रहा था। वो दौड़ता हुआ साधु के पास गया और कहने लगा कि बाबा, आप क्यों रो रहे हो? साधु ने कहा कि बेटा, जैसी डिबिया तुम्हारे हाथ में है वैसी ही एक डिबिया मेरे पास थी। बहुत दिन मेहनत करके मैंने उसे रुपयों से भरा था। मुझे बड़ी आशा थी कि मैं डिबिया के रुपयों से स्वर्ग देखूंगा, किंतु आज गंगा जी में स्नान करते समय वो डिबिया पानी में गिर गई। लक्ष्मी नारायण ने साधु को कहा कि बाबा, आप रो मत, मेरी डिबिया भी भरी हुई है, आप इसे ले जाइए। साधु ने लक्ष्मी नारायण को कहा कि तुमने इसे बड़ी मेहनत से भरा है, इसे देने से तुम्हें दुख होगा। लेकिन लक्ष्मी नारायण ने कहा कि मुझे दुख नहीं होगा बाबा, मैं तो लड़का हूँ, मुझे तो अभी बहुत दिन जीना है, मैं तो ऐसी कई डिबिया रुपए इकट्ठे कर सकता हूँ, लेकिन आप बूढ़े हो गए हैं, इसीलिए आप मेरी डिबिया ले जाइए। साधु ने डिबिया लेकर लक्ष्मी नारायण के नेत्रों पर हाथ फेर दिया। लक्ष्मी नारायण के नेत्र बंद हो गए और उसे स्वर्ग दिखाई देने लगा। साध संगत जी, ऐसा सुंदर स्वर्ग कि दादी ने जो स्वर्ग का वर्णन किया था वो वर्णन तो स्वर्ग के एक कोने का भी ठीक से वर्णन नहीं था। जब लक्ष्मी नारायण ने नेत्र खोले तो साधु के बदले स्वप्न में दिखाई पड़ने वाला वही देवता लक्ष्मी नारायण के सामने खड़ा था। देवता ने लक्ष्मी नारायण को कहा कि बेटा, जो लोग अच्छे काम करते हैं उनका घर स्वर्ग बन जाता है। तुम इसी प्रकार जीवन में भलाई करते रहोगे तो अंत में स्वर्ग में पहुंच जाओगे। देवता इतना कहकर वहीं पर अदृश्य हो गए। साध संगत जी, आपको ये साखी कैसी लगी अपने विचार कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा। फिर मुलाकात होगी आप सभी से एक नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.